नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है INVEST right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, खुश तो जीवन में सभी लोग रहना चाहते हैं, लेकिन कोई ना कोई चिंता हमें घेरे रखती है और इन चिंताओं में जो सबसे बड़ी चिंता होती है वो होती है पैसों की। पैसों की चिंता कहीं ना कहीं हमसे हमारी खुशियाँ धीरे-धीरे छीनने लगती हैं। लेकिन अगर आप भी लाइफ में खुश रहना चाहते हैं तो उसके लिए थोड़ा-थोड़ा सा निवेश अपने पैसों को बचाकर अभी से करना शुरू कर दीजिए। देखिए, कहीं ना कहीं लाइफ में एक फेस ऐसा ज़रूर आता है जब आपको पैसों की चिंता सताने लगती है। आपको लगता है कि यार कोई ना कोई एक ऐसा सोर्स मेरे पास income का ज़रूर होना चाहिए था, जो मेरी बाकी कुछ चीज़ें हैं, मेरी जॉब है या कुछ भी है, वहाँ कहीं भी मेरी जॉब चली गई या किसी वजह से मुझे जॉब स्विच करनी पड़ी या मेरा बिजनेस डाउन में आ गया, तो एक फेस ऐसा होना चाहिए कि वहाँ से जो मुझे मंथली income है वो परमानेंट मिलती रहे। इससे क्या होगा, आप लाइफ में थोड़ा सा स्ट्रेस फ्री रह पाएंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग इसी टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। अगर आप Mutual Fund से एक मंथली income जनरेट करना चाहते हैं तो किस तरह के प्लान में आप निवेश करके मंथली income अपनी जनरेट कर सकते हैं। और सबसे ज़्यादा जो कमेंट्स मेरे पास आए थे वो SBI को लेकर ही आए थे कि सर जब भी swp का प्लान आप बताएंगे, मंथली जो income है उसका प्लान बताएंगे, तो SBI का फंड आप ज़रूर बताइएगा। तो आज की वीडियो में SBI के एक ऐसे फंड के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे जिसमें पैसा निवेश करके आप मंथली income जनरेट कर सकते हैं। यहाँ एक बार आप इन्वेस्टमेंट कर देंगे तो हर महीने आपको पैसा मिलता रहेगा और साथ ही साथ जो आपका निवेश है वो भी बढ़ता रहेगा। सब कुछ डिटेल में समझेंगे। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है आपके लिए, वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा क्योंकि यहाँ एक एक चीज़ मैं आप सभी को समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल भाषा में। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, फंड SBI का ही मैंने रखा है, SBI balanced advantage fund. थोड़ा सा फंड के डिटेल पर बात करेंगे। पहले थोड़ा सा एक मैं आपको फंड के बारे में एक ओवरव्यू दे देता हूँ। बैलेंस्ड एडवांटेज फंड क्या होता है। देखिए दोस्तों, जब हम लोग Mutual Fund में निवेश करते हैं तो हमारा पैसा इक्विटी में भी निवेश होता है। एक हमें मिलते हैं Mutual Funds ऐसे जो हमारे पैसे को इक्विटी में निवेश करते हैं। एक ऑप्शन हमें ये भी मिलता है कि हम अपने पैसे को डेट में भी निवेश कर सकते हैं, यानी कि गवर्नमेंट बॉन्ड्स में निवेश कर सकते हैं। देखिए, जो पैसा हमारा डेट में निवेश होता है उस पैसे पर बिल्कुल भी रिस्क नहीं होता, लेकिन जो पैसा हमारा इक्विटी में निवेश होता है उस पैसे पर हमारे रिस्क होता है, क्योंकि वो पैसा स्टॉक मार्केट में जा रहा है। लेकिन रिटर्न्स भी स्टॉक मार्केट से ही बनते हैं। अगर डेट से ही रिटर्न्स बनते तब तो फिर हम क्यों ना बैंक में ही निवेश कर देते, बिल्कुल रिस्क फ्री है। लेकिन हम लोग बैंक में निवेश ना करके Mutual Fund में निवेश इसीलिए कर रहे हैं ताकि हम रिटर्न्स बैंक से ज़्यादा बना सकें। अब देखिए, SBI balanced advantage fund, ये आपको एक एडवांटेज यही देता है कि आपका पैसा, आपका जो पैसा आप निवेश करेंगे वो इस इक्विटी में भी रहेगा। इक्विटी मतलब के शेयर मार्केट, शेयर मार्केट में भी रहेगा और प्लस आपका पैसा डेट में भी रहेगा।
अब कितना इक्विटी में रहेगा और कितना डेट में रहेगा, ये भी सवाल बनता है। देखिए, ये एक डायनामिक एसेट एलोकेशन फंड है। ये आपके पैसे को डायनामिकली, यानी कि फंड मैनेजर को ये फ्रीडम दे दी गई है कि भैया आप अपने आप से डिसीजन लीजिए मार्केट कंडीशन को देखते हुए कि कितना पैसा इक्विटी में डालना है और कितना डेट में डालना है। लेकिन ये चीज़ बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, डेट में आपका पैसा ज़रूर निवेश किया जाएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि आपका पूरा पैसा शेयर मार्केट में जा रहा है। कुछ ना कुछ पोर्शन आपका डेट में यानी कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में ज़रूर रखा जाएगा, ताकि आपके पूरे पैसे पर रिस्क ना रहे। रिस्क को थोड़ा सा यहाँ घटाने की कोशिश की जाती है ताकि आपका पूरा पैसा रिस्क में ना जाए। क्लियर है? अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और डिटेल में बात करेंगे इस फंड के बारे में। चलिए देखिए, यहाँ AUM आप देख सकते हैं बत्तीस हज़ार चार सौ इकतालीस करोड़ रुपए। काफ़ी बड़ा फंड साइज है, काफ़ी पैसा लोग इस फंड में निवेश कर रहे हैं। एक्सपेंस रेशियो 0.68% का है। इंसेप्शन डेट 31 अगस्त 2021 है। ज़्यादा पुराना फंड नहीं है, उसके बावजूद भी फंड साइज देखिए कितना ज़बरदस्त है, बत्तीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का फंड साइज हमें देखने को मिलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, आप सेक्टर एलोकेशन देख सकते हैं, किन सेक्टर्स में ज़्यादा पैसा निवेश किया जा रहा है। एनर्जी का सेक्टर है, टेक्नोलॉजी है, finance है, मेटल्स एंड माइनिंग है, ऑटोमोबाइल है और कुछ अदर सेक्टर में आपका पैसा निवेश किया जा रहा है। तो काफ़ी सारे सेक्टर्स पर यहाँ फोकस किया जा रहा है। बाकी इक्विटी में आप देख सकते हैं 32.9% है और डेट में आपका पैसा ज़्यादा रखा गया है, यानी कि पैसे पर जो आपका रिस्क है उसको काफ़ी हद तक कम करने की कोशिश की गई है कि रिस्क पैसे पर ज़्यादा ना रहे। और देखिए, जब किसी Mutual Fund से हमें मंथली income जनरेट करनी होती है तो हमें कोशिश यही करनी है कि ऐसे Mutual Fund में निवेश करें जहां से जो हमारा रिटर्न्स आने हैं, जो हमें हर महीने पैसा निकालना है, वो थोड़ा सा रिस्क फ्री रहे, ताकि पैसा हमें हर महीने ईजिली मिलता रहे, हमारा मूलधन ना घटे। आगे बढ़ते हैं। देखिए, HDFC bank में है इनका एलोकेशन, ICICI bank में है, गेल में है, भारती एयरटेल में है और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में भी इन्होंने निवेश किया हुआ है। तो होल्डिंग्स काफ़ी शानदार हैं, काफ़ी बड़ी-बड़ी कंपनियों में होल्डिंग्स हमें इस फंड में देखने को मिल जाती हैं। आगे बढ़ते हैं, रिटर्न्स पर बात करते हैं। देखिए, वन मंथ के रिटर्न्स वन परसेंट है, थ्री मंथ के थ्री पॉइंट नाइन परसेंट है, लास्ट सिक्स मंथ में लगभग साढ़े ग्यारह परसेंट के रिटर्न्स जनरेट हुए हैं। और अगर आप पिछले तीन साल के रिटर्न्स देखें तो लगभग पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स इस Mutual Fund ने जनरेट किए हैं। पिछले तीन साल में पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स बहुत शानदार है। कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इक्विटी में हमारा पैसा कम निवेश है, डेट में अच्छा खासा पोर्शन हमारे पैसे का रखा गया है, उस हिसाब से पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स बहुत शानदार है। अब हम लोग SWP plan पर बात करेंगे कि किस तरह से हम लोग मंथली अपनी income जनरेट कर सकते हैं। उससे पहले देखिए, मंथली income जनरेट करने के लिए हमारे पास एक फंड होना बहुत ज़रूरी है। आपने इस Mutual Fund के बारे में समझ लिया कि ठीक है, फंड अच्छा है, इसमें मैं पैसा निवेश करके मंथली income जनरेट कर सकता हूँ, लेकिन वो पैसा कहाँ से आएगा? मान लीजिए आपको 20 लाख रुपए निवेश करना है। अगर आपके पास अभी 20 लाख रुपए हैं वो एक अलग बात है, लेकिन अगर आपको प्लानिंग करनी है उसके लिए आप क्या कीजिए, सबसे पहले एक एसआईपी स्टार्ट कीजिए। एसआईपी आपको स्टार्ट कर देनी चाहिए, वो आप अपनी क्षमता के हिसाब से कर सकते हैं। आप चाहें तो 2000 की, 3000 की, 5000 की आप एसआईपी शुरू कर सकते हैं। मान लीजिए आपने 5000 रुपये महीना की कोई एसआईपी स्टार्ट कर दी, आपकी प्लानिंग है फ्यूचर में कि मुझे हर महीने पैसे की ज़रूरत पड़नी है अगले 10 से 15 साल के बाद, तो उसके लिए अभी से प्लानिंग स्टार्ट कर दीजिए। मान लीजिए आपने 5000 रुपये महीना का Mutual Fund में निवेश किया, इसको डाइवर्सिफाई किया, कुछ पैसा लार्ज में डाल दिया, कुछ मिड में डाल दिया, कुछ स्मॉल में डाल दिया, आपको जो रिटर्न्स हैं बहुत ज़्यादा नहीं, 15% भी मिल जाते हैं, और आपने इसको 20 ईयर्स तक कंटिन्यू किया, 20 ईयर्स तक। तो एसआईपी कैलकुलेटर पर चलते हैं। देखिए, सभी चीज़ें मैं आपको बताकर चल रहा हूँ, सभी ऑप्शंस आपको बताकर चल रहा हूँ कि आप एसआईपी के थ्रू भी एक थोड़ा थोड़ा सा निवेश करके फ्यूचर को सिक्योर बना सकते हैं, आप लमसम के थ्रू भी बना सकते हैं। ध्यान से समझिएगा, पाँच हज़ार रुपये महीना का निवेश है, ठीक है, इसको आप कम भी रख सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से पाँच हज़ार की जगह चाहे आप दो हज़ार भी रख लीजिए। पंद्रह परसेंट रखा है, ड्यूरेशन हमने यहाँ ट्वेंटी ईयर्स की रखी है। देखिए, बीस साल बाद आपके पास जो पैसा होगा वो लगभग छियासठ लाख रुपए हो जाएगा। अगर आप लमसम करना चाहें, लमसम के थ्रू भी आप अपना फंड बना सकते हैं। मान लीजिए आपके पास अभी दो लाख रुपए हैं, इस पर भी आपको मानकर चलते हैं, हम ड्यूरेशन रख लेते हैं ट्वेंटी ईयर्स की, और मानकर चलते हैं कि इस पर भी आपको पंद्रह परसेंट के रिटर्न्स मिलते हैं। तो ये जो दो लाख रुपए हैं ये आपके बढ़कर हो जाएंगे दोस्तों कितने, बत्तीस लाख रुपए। इस तरह से आप अपने लिए ना एक फंड पहले जनरेट कर सकते हैं, उसके बाद आप swp में निवेश करके अपना पैसा हर महीने ले सकते हैं इजीली। देखिए, अगर ये तो हो गई फ्यूचर की बात कि जब मेरे पास पैसा बनेगा तब मैं swp स्टार्ट करूंगा, क्योंकि ऑप्शंस मैं आपको सारे बता रहा हूं। आपके पास कुछ पैसा है, लमसम करके रख दीजिए फ्यूचर के लिए, एक बड़ा अमाउंट बन जाएगा, उससे मंथली income ले पाएंगे। आपके पास बड़ा अमाउंट नहीं है, आप एसआईपी के थ्रू निवेश करिए। पाँच हज़ार की मैंने यहाँ एग्जांपल दिया है, आप दो हज़ार से कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, तीन हज़ार से कीजिए, जितनी भी क्षमता है उसके हिसाब से कीजिए, लेकिन अपनी एक प्रॉपर प्लानिंग ज़रूर रखिए कि आपको पंद्रह साल के बाद या बीस साल के बाद कब इस मंथली income की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि एक एज के बाद कहीं ना कहीं हम थोड़ा सा फिजिकली इतने स्ट्रांग नहीं रह पाते कि हम उतनी मेहनत करके पैसा कमा सकें। उस समय पे हमें एक ऐसी income की ज़रूरत ज़रूर होगी जो बिना कुछ करे हमें हर महीने हमारे खर्चे के पैसे कम से कम देती रहे, ताकि थोड़ा सा हम लोग मेंटली फ्री हो सकें। स्ट्रेस बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, स्ट्रेस ही सभी बीमारियों की जड़ है, स्ट्रेस से ही हमें बचना है। ठीक है, अब swp कैलकुलेटर पर बात करते हैं।
देखिए, आप एसआईपी के थ्रू फंड इकट्ठा कर रहे हैं या लमसम के थ्रू कर रहे हैं, जैसे भी कर रहे हैं, मैं मानकर चल रहा हूं कि आपके पास 20 लाख रुपए हैं, 20 लाख, और ये 20 लाख रुपए आपने निवेश किए। मानकर चलते जैसे कि मैंने आपको इस फंड के बारे में बताया, आप इस फंड में भी निवेश कर सकते हैं, आप 2-3 फंड्स में भी निवेश कर सकते हैं swp के लिए। अब देखिए, 20 लाख रुपए का निवेश है, इस पर हमें कितना मंथली विड्रॉल लेना चाहिए, ये भी एक सवाल बनता है। इसके लिए सिंपली मैं आपको एक फॉर्मूला यहाँ बताना चाहूँगा, कोई फिक्स फॉर्मूला नहीं है, ये मेरी अपनी कैलकुलेशन है, आप चाहें तो इसके अलावा भी आप निवेश कर सकते हैं। सिंपली कैलकुलेटर पर बात करते हैं। हमारे पास 20 लाख, 20 लाख का आप लगभग 8 से 9% विड्रॉल कर सकते हैं ईजिली, कोई दिक्कत नहीं है। हम 8% रख लेते हैं, 20 लाख का 8%, ये हमारा बन जाता है कितना, 1,60,000। इसको मंथ में कैलकुलेट कर लेते हैं, ये बन जाएगा 13,333 रुपये। यानी कि 20 लाख रुपए पर आप 13,000 रुपये महीना ईजिली विड्रॉल कर सकते हैं और आपका पैसा भी तेज़ी से बढ़ेगा। आप चाहें तो 13,333 है, इसको 14,000 भी रख सकते हैं। SWP कैलकुलेटर पर चलते हैं। 20 लाख रुपए का निवेश है, हम महीने का जो विड्रॉल यहाँ रख रहे हैं वो रख लेते हैं 14,000 रुपये, 14,000। ड्यूरेशन हम मानकर चलते हैं हमें इस पैसे की ज़रूरत अगले 15 से 20 साल तक हम इस पैसे को लेना चाहते हैं। अब देखिए रिटर्न्स, अभी जैसे कि हमने ये SBI का बैलेंस्ड एडवांटेज फंड देखा, इसने जो हमें रिटर्न्स दिए हैं लॉन्ग टाइम में लगभग 15% के दिए हैं। अब बैलेंस्ड एडवांटेज फंड है, ज़रूरी नहीं है कि आगे भी 15 ही देगा, हो सकता है कि 14 दे, 13 दे, हो सकता है कि 16 दे दे, तो ये फिक्स नहीं है। हम कैलकुलेशन कर लेते हैं थोड़ा रिटर्न्स घटाकर 13% पर कैलकुलेशन कर लेते हैं। अगर हम 13% पर कैलकुलेशन करते हैं, जो हमारा 20 लाख रुपए का निवेश है उस पर जो हम विड्रॉल करेंगे हर महीने 14,000 रुपए के हिसाब से, वो हम करेंगे 33,60,000 रुपए का विड्रॉल 20 साल बाद। और जो हमारा 20 लाख रुपए का निवेश है वो बढ़कर हो जाएगा छियासी लाख चौवन हज़ार रुपये। यानी कि जो आपका मूल था वो भी धीरे धीरे यहाँ बढ़ता है। यही swp plan की खूबसूरती है कि आपका पैसा भी बढ़ता है और आपको महीने के खर्चे के पैसे भी swp plan से मिलते रहते हैं। तो अगर आप लोग भी चाहते हैं कि अगले 10 से 15 साल बाद या 20 साल बाद आपकी ऐसी कोई प्लानिंग है जहां से आपको मंथली विड्रॉल की ज़रूरत है, तो अभी से थोड़ा-थोड़ा सा निवेश करना शुरू कर दीजिए और जब एक बड़ा अमाउंट आपके हाथ में हो तो वहां से फिर आप अपनी मंथली income जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों यही आज की वीडियो का टॉपिक था कि किस तरह से हम swp plan में निवेश करके अपने महीने की income जनरेट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी रिकमेंडेशन नहीं है, केवल educational पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है, क्योंकि Mutual Fund का जो भी निवेश है बाजार जोखिमों के अधीन होता है। बाकी वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।